तर्किस बास बोसा जो खाने में काफी अच्छी लगती है, उसमें ओईल भी बिलकुल नहीं होता और एगलेस होती है. इसके लिए हमें चाहिए हमने एक कप सूजी लिये, शुगर लिये, मिल्क लिया है, बेकिंग पाउडर लिया है और थोड़े से आलमन लिया है, जो हमने भीगो दिये थे उनको छील के रखा हुआ है, इससे हम आज बनाएंगे, तो सबसे पहले हम सूजी डालेंगे, फिर हम इसके अंदर, फिर बेकिंग सोड़ा, फिर दूद, इससे हम अच्छे तरह मिला करके, हमने ये मिक्स कर लिया है, सब कुछ, और हम जिसमें बनाना है, उसी ट्रे में डालके रखेंगे, पर हमें इसका एक गंटा वेट करना पड़ेगा, जब तक सूजी फूले ही, तब तक हमें बेट करना पड़ेगा, और इसमें सूजी फूल जाएगी, तब हम इस पर आल्मन लगा करके, और फिर हम इसको ओवर में रखेंगे, जब गंटे के बाद ये हमारी सूजी फूल गई है, हम खाली इसमें निशान बना देंगे अभी, फिर इसे हम ओवर में इसमें बाद देंगे हम, हम ओन में रख देंगे, और इसके बाद हम चास्नी बनाएंगे, इसके लिए अक्टिरी मीठा पानी बनाएंगे, कोई चास्नी नहीं बनाएंगे, हमने एक कप शुगर लिये, और एक कप ही पानी लिया है, और थोड़ा सा विनेगर या निभू का आजा निभू लिया है, और उससे हम बनाएंगे, हलका स्वीर वाटर, जब यह पक जाएगा तब इसमें डालने के लिए उपर, हम इसमें चास्ती बनाएंगे तो हमने एक कप चीनी लिए, और एक कप ही पानी लेंगे हम, इसका बिको जस्ट शुगर मेर्ट हो इतना ही चाहिए हमको, और हमने सारा लेमन जूस डालेंगे इसके अब दाल, अपने फ्रिवर का भी लाइची का भी डाल सकते हैं, तब यह इसको हो बालती है, हमारे यह तयार है बिल्कुल, हम इसको कट करेंगे, और इस पर हम सुगर सिर्फ डालेंगे थोड़ा, जो हमने बनाया था, इसको दस मिलता भी भीगने देंगे थोड़ा, और इसके बाद हम इसको सर्व करेंगे, यह तयार है, इसको हम क्रीम के साथ खाएंगे, यह हमारा बास बुसा तयार है आपको खाने के लिए, यह तर्किस दिस है, और स्वीट, तर्किस के खाने में अगर पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कि अबियू पूग्छ कर दो दो